Hello everyone, welcome to Quant Study. Uh, I'm SHRADDHA Sharma and uh, I'm teaching you general awareness आपके JKSSB class IV की recruitment के लिए। मैं अभी फ़िलहाल आपका INDIAN HISTORY का पार्ट कवर कर रही हूँ। हमने एंशिएंट हिस्ट्री, मीडिवल हिस्ट्री दोनों ख़त्म कर ली हैं। आज आपका MODERN HISTORY का लास्ट लेक्चर है and then we'll move on to the MCQs part of MODERN HISTORY जो नेक्स्ट वीडियो में होने वाला है। ओके, सो अगर आपको ये सारे लेक्चर्स देखने हैं तो you can go to the playlist section of our YouTube channel. वहाँ पर आपको JKSSB class IV की GENERAL AWARENESS की प्लेलिस्ट आपको अवेलेबल हो जाएगी। वहाँ पर आप सारे सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स को आप देख सकते हैं। अ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और जो हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उनका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उन्हें भी जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। एंड मेक श्योर आप TELEGRAM पर शाम को सात बजे अवेलेबल होएं, क्योंकि आज शाम को सात बजे मैं आपका इसी लेक्चर का क्विज़ कंडक्ट करवाऊंगी। और वैसे भी आपके क्विज़ कंडक्ट होते रहते हैं TELEGRAM पे, सो मेक श्योर आप आइए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम आप क्विजेस करवाइए ताकि हमारी रिविजन साथ साथ में होती रहे। तो you will get the quiz of this lecture today itself at seven P M. तो प्लीज़ आप TELEGRAM पर आकर उस क्विज़ को अटेम्प्ट कीजिएगा और देखिएगा आपको इस लेक्चर में कितना याद रहा, कितना आपको समझ में आया है। So let's start our lecture. आज हम लोग इंपॉर्टेंट वाइसरॉयज करेंगे इंडिया के। मैंने आपको पूरा जो इंडिपेंडेंस का पार्ट है वो कवर करवा दिया है। उसमें मैंने इन वाइसरॉयज के बारे में थोड़ा थोड़ा पार्ट आपको समझाया था, but let's study in detail कि कौन कौन से वाइसरॉयज जो हैं वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं और आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। So the first viceroy of India was Lord Canning, ठीक है। ये लास्ट गवर्नर जनरल भी थे और फर्स्ट वाइसरॉय भी थे, तो ये आपको याद रखना है कि फर्स्ट वाइसरॉय जो थे या लास्ट गवर्नर जनरल थे, ही वॉज लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। इनका इनका टेन्योर जो था 1856 से 1862 तक था, ठीक है। तो इन इनके time पे ही रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ था। देखो, आपको वाइसरॉयज के time का याद क्या रखना है कि कौन सा मेजर इवेंट हुआ था उस वाइसरॉय के time पे, या फिर कौन सा मेजर रिफॉर्म उनके time पर हुआ था। These two things are very important from viceroy's point of view, ठीक है। चाहे वो गवर्नर जनरल्स की बात करें, चाहे वो वाइसरॉयज की बात करें, ये मैं आपको अलग से इसीलिए लेक्चर्स दिए हुए हैं ताकि आपको पता हो कि किस वाइसरॉय के अंडर कौन सी इवेंट जो थी वो हुई थी, ताकि अगर आपको एग्जाम में आए तो आपको पता हो। ठीक है, तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 जो था वो लॉर्ड कैनिंग के time पर ही हुआ। लॉर्ड कैनिंग ने ही डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो कि लॉर्ड डलहौजी ने चलाया था वो उसे हटा दिया। इन्होंने तीन यूनिवर्सिटीज़ बनाई, कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास। ठीक है, 1857 में ही, और इंडियन काउंसिल एक्ट भी जो था वो 1861 में इन्होंने ही पास किया था। Let's move forward to our next viceroy. Then comes the Lord Lawrence, जो, जिनका टेन्योर है 1864 से 1869। देखो बीच में कुछ वाइसरॉयज जो हैं वो मैं आपको मिस करवाऊंगी क्योंकि उनके टेन्योर में कुछ ऐसा हुआ नहीं था जो मुझे लगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो don't go by the exact कि इनके बाद वही वाइसरॉय आए थे, बट हाँ क्रोनोलॉजी यही है कि जो वीडियो में जिस तरह से मैं आगे बढ़ती जाऊंगी उसी तरह से वाइसरॉयज आएंगे। हो सकता है कि बीच में कुछ टेन्योर आपके मिस होएं किसी वाइसरॉय के जो मैंने आपको वीडियो में एक्सप्लेन नहीं किया होगा, because I feel it's not important from your exam point of view and I feel आपको वही इन्फॉर्मेशन पढ़नी चाहिए और उसी को रिवाइज करना चाहिए जो आपके एग्जाम में आने के मैक्सिमम चांसेस हैं। ठीक है, तो इसी के साथ मूव फॉरवर्ड करते हैं। तो लॉर्ड लॉरेंस की अगर हम बात करें तो 1864 से 1869 तक का इनका टेन्योर है। इन्हीं के time पे टेलीग्राफिक कम्युनिकेशन जो थी यूरोप में खुली थी। हाई कोर्ट्स इन्होंने ही इस्टेब्लिश किए थे कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास में। कैनाल वर्क्स और Railways को जिसे स्टार्ट किसने किया था ये आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। एक जो आपके गवर्नर जनरल है, he is very very famous for starting these railways communication. ठीक है, तो उसका उनका जो नाम है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और इन्होंने ही इंडियन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को भी क्रिएट किया था, तो ही इज़ लॉर्ड लॉरेंस। ठीक है, second second viceroy of India. Then came Lord Mayo. अच्छा, अ, अगर मैं वाइसरॉय की बात करूं तो I hope आप सबको याद होगा कि वाइसरॉयज क्यों बोलना शुरू किया था, क्योंकि 1857 के बाद ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उससे पावर्स लेके डायरेक्टली जो क्वीन थी ब्रिटेन की उनके अंडर पावर्स आ गई थी, इसलिए जो पोजीशन थी उसे भी गवर्नर जनरल से चेंज करके वाइसरॉय बना दिया गया था। ठीक है, तो this is just for clarification purpose, अगर किसी को याद नहीं हो तो जस्ट बिकॉज कि this lecture is basically for viceroys, तो आपको पता होना चाहिए कि वाइसरॉयज क्यों बोला गया था, क्योंकि अब ये जो लोग थे they were directly under the administration of Queen of Britain. ठीक है, देन केम लॉर्ड मेयो। ठीक है, लॉर्ड मेयो आए थे एंड इन्होंने ही क्या किया था, फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन की थी इंडिया में। इन्होंने दो कॉलेजेस एस्टैब्लिश किए थे, राजकोट कॉलेज काठियावाड़ में और मयो कॉलेज अजमेर में। ठीक है, इन्होंने ही एक सेंसस जो था वो हेल्ड किया था इंडिया में, स्टैटिस्टिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी इन्होंने ही ऑर्गेनाइज करवाया था।
ये अकेले वाइसरॉय थे जिसे, जिन्हें असैसिनेट कर दिया था। ये बहुत बार आपके क्वेश्चन आता है एग्जाम में, who was the only viceroy who was assassinated, uh, during his reign, ठीक है, तो his name was Lord Mayo, ठीक है। Then came Lord Ripon, ठीक है, Lord Ripon is very important from your exam point of view because इन्होंने क्या किया था, repeal, it's not repeated it's repealed, ये टी की जगह एल है। अ, इन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिवील, अ, रिपील किया था, रिपील मतलब हटा दिया था, ठीक है, प्रेस एक्ट को हटा दिया गया था। इन्होंने ही लोकल सेल्फ गवर्नमेंट एक्ट को भी पास किया था, ठीक है, कि सेल्फ गवर्नमेंट, अ, एक्ट जो, अ, डिमांड कर रहे थे इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो उस time पे इन्होंने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट एक्ट को पास किया था, ठीक है। इन्होंने प्राइमरी और सेकेंडरी जो, अ, एजुकेशन थी उसे इम्प्रूव करने की कोशिश की थी। कुछ रिकमेंडेशन जो, अ, हंटर्स कमीशन ने दी थी उनको इन्होंने इम्प्लीमेंट किया था। फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट जो था वो इन्होंने ही, अ, लगाया था इंडिया में, जहाँ पर इन्होंने चाइल्ड लेबर को प्रोहिबिट कर दिया था। And then he pass the controversial Ilbert bill, जिससे क्या हुआ था, इंडियन डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट थे जो, अ, sorry, he, he pass the Ilbert, uh, bill, uh, uh, जो था इल्बर्ट बिल को पास किया उन्होंने, ठीक है, जिससे क्या हुआ कि इंडियन डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट में यूरोपियन क्रिमिनल्स को भी ट्राई करे, अ, किया जाने लगा, मतलब कि बाहर के जो क्रिमिनल्स थे उनको भी अब उनकी सुनवाई जो थी वो इंडियन डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट कर सकते थे, ठीक है। Then came Lord Dufferin. Lord Dufferin के केस में सिर्फ एक ही चीज़ आपको याद रखनी है कि इन्हीं के time पर इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी, क्योंकि ये आपको पूछ लिया जाता है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी वो किसके टेन्योर में फॉर्म हुई थी, तो ही वॉज लॉर्ड डफरिन, ठीक है। देन केम लॉर्ड लैंसडॉन, ठीक है, लैंसडॉन, दो लॉर्ड लैंसडॉन ने क्या किया था, सेकेंड फैक्ट्री एक्ट जो था वो इन्होंने पास करवाया था। इन्होंने ही सिविल सर्विसेज को, अ, कैटेगराइजेशन दी थी, इंपीरियल, प्रोविंशियल और सबऑर्डिनेट, मतलब इन्होंने सिविल सर्विसेज में हायरार्की बना दी थी, ठीक है। इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 इनके time पर पास हुआ था। और, अ, जो अपॉइंटमेंट थी ड्यूरंड कमीशन की, जिससे ब्रिटिश इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में जो बाउंड्री लाइन थी वो किसके time पर हुई थी, ये। तो इससे आपको एक और चीज़ भी याद रखनी है कि जो ड्यूरंड लाइन है, ठीक है, रुकिए, जो ड्यूरंड लाइन है That is between India and Afghanistan, right? So let's move forward. Then came Lord Curzon. ठीक है, Lord Curzon is also very important from your exam point of view. क्यों? क्योंकि एक तो इन्होंने इंडियन कॉइनेज करेंसी एक्ट जो था वो पास किया था, ठीक है, इसकी वजह से एक इन्होंने पुलिस कमीशन जो थी वो अपॉइंट की थी, ठीक है, जिससे, अ, जो क्या था कि ह-, हर एक जो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन है हर एक प्रोविंस की, उन्हें इंक्वायर किया जा सकता था, ठीक है। उसके बाद इन्होंने नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस भी बनाया था। तो सिंपली पूछ लिया जाता है कि किस वाइसराय ने नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस बनाया था, तो किसने बनाया था? लॉर्ड कर्जन ने बनाया था, और इन्होंने ही इंडियन यूनिवर्सिटीज़ एक्ट भी पास किया था, ठीक है। Then came the next, uh, viceroy, he was Lord Minto, ठीक है। इन्हीं के time पे इंडिया में बहुत पॉलिटिकल अनरेस्ट चल रहा था जब ये वाइसरॉय बने हैं, बहुत रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ हो रही थी। अ, लाला लाजपत राय, अजीत सिंह जैसे जो थे या बाल, बाल गंगाधर तिलक जैसे जो थे, they were, they were sent to jail in Burma, ठीक है। और इन्हीं के time पे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी आए थे, और ये मैंने आपको, अ, प्रीवियस लेक्चर्स में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के बारे में बताया हुआ है, so you can check out those lectures to know more about Morley Minto reforms और इससे क्या हुआ था आगे इंडिया में, ठीक है। देन केम लॉर्ड हार्डिंगे। मैंने आपको बताया था दिल्ली दरबार के बारे में। दिल्ली दरबार के time पे लॉर्ड हार्डिंगे ही थे जिनके time पर किंग जॉर्ज जो थे, जो न्यू किंग थे ब्रिटेन के, he came to India for coronation of king, uh, king George five के कोरोनेशन के लिए दिल्ली दरबार बिठाया गया था, ठीक है। और वहाँ पे ही उनका राज्याभिषेक हुआ था। और इन्होंने ही फिर क्या किया था, अनाउंसमेंट की थी कि पार्टीशन ऑफ बंगाल जो है उसे मैं कैंसिल करता हूँ, ठीक है। इन्हीं के time पर, लॉर्ड हार्डिंगे के time पर, अ, जो इंडिया की कैपिटल थी, अर्लियर इट वाज कैलकाटा जो कि वेस्ट बंगाल में था, then later on it was shifted to Delhi, ठीक है। उससे पहले तक, अ, जो, अ, जो ब्रिटिश इंडिया थी उसकी कैपिटल क्या थी, वेस्ट बंगाल में कैलकाटा, ठीक है। फिर इन्हीं के time पे एनी बेसेंट जो थे उन्होंने होम रूल मूवमेंट भी अनाउंस की थी। और अगर आप इस ईयर को देखें तो इसमें ही फॉल होता है क्या, नाइनटीन, नाइनटीन फिफ्टीन, राइट, इसी में फॉल होता है 1915। और अगर आप में से किसी को भी याद हो तो 1915 वाज द ईयर जब गांधी जी इंडिया में आए थे। तो अगर कभी आपसे ये क्वेश्चन आ जाए कि under, um, who was the viceroy of India when Gandhi ji arrived to India from South Africa, so it was Lord Hardinge. Okay, आई होप आप लोगों को समझ आ रहा होगा। Let's move forward. Then comes Lord Chelmsford, ठीक है। तो लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड जो थे उनके time पे अगस्त डिक्लेरेशन हुआ था, ठीक है, जिससे ग्रेजुअली बात की गई थी कि इंडियन गवर्नमेंट, अ, जो है, मतलब उस time पे ब्रिटेन की जो गवर्नमेंट थी वो आहिस्ता आहिस्ता क्या करेगी, थोड़ा थोड़ा जो कंट्रोल है वो इंडियन पीपल को ट्रांसफ़र करेगी। अ, इन अ वे किसको ट्रांसफ़र करेगी, जो यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज थी उन्हें ट्रांसफ़र करेंगी। इन्हीं के time पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, जिसे मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी बोला जाता है, वो हुआ था। रॉलेट एक्ट बना था, जिसकी वजह से आपको पता है वो जलियांवाला बाग इंसिडेंट भी हुआ था, तो वो इन्हीं के time पर हुआ था, ठीक है। रॉलेट एक्ट क्या था, अगर आप लोगों को याद हो तो रॉलेट एक्ट था कि किसी को भी, अ, मिनिमम 2 इयर्स के लिए जेल में रखा जा सकता है, that too without any trial, which was a very, uh, which was a kind of an act जिसे बहुत ज़्यादा डिस्क्रिम, अ, लाइक हेट मिला था, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुए थे इसके अगेंस्ट, और जलियांवाला बाग में भी एक्चुअली में यही एक पीसफुल प्रोटेस्ट ही होने वाला था। एंड सैडलर कमीशन जो थी वो इन्हीं के time पे अपॉइंट की गई थी न्यू एजुकेशन पॉलिसी को बनाने के लिए, ठीक है। तो अभी तक आपने दो एजुकेशन, अ, एजुकेशन से रिलेटेड कमीशंस भी पढ़ ली हैं, अगर आपको, अ, देखा हो आपने तो। तो फर्स्ट आपने जो पढ़ी है वो पढ़ी है Hunter commission, that was also for what, education, and the second is Sadler commission, ठीक है। ये दोनों इंडिया में सिर्फ इंडिया की एजुकेशन पॉलिसी को अच्छी करने के लिए, बेटर करने के लिए बनाई गई थी, ठीक है। Then came Lord Irwin. Lord Irwin is very famous क्योंकि इन्हीं के time पर, अ, जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी वो हुई थी। इन्होंने ही गांधी जी को, अ, मनाया था राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आने के लिए, ठीक है। और गांधी इरविन पैक्ट हो गया था। तो ये सब चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। तो इन्हीं के time पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुई थी, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी, इन्हीं के time पे साइमन कमीशन भी आई थी इंडिया में, ठीक है। और, अ, का-, कांग्रेस ने इंडियन रेजोल्यूशन पास किया था, जिसकी वजह से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आगे स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। और गांधी इरविन पैक्ट हुआ था तो गांधी जी ने क्या किया था, फिर सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी वो अटेंड की थी, ठीक है। और सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई किसके, अ, रेन में थी, बट वो हुई थी लॉर्ड विलिंगडन के रेन में, ठीक है। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, गांधी जी को राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कोई रिजल्ट तो मिला नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि तीनों की तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस जो थी वो फेल हो गई थी। तो गांधी जी ने आते ही वापस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो थी उसे रिज्यूम कर दिया, ठीक है। इन्हीं के time पे कम्युनल अवार्ड जो कि बहुत ही बड़ी, अ, बात बन गई थी and there was a drift between B R Ambedkar and Gandhi ji, जिसकी वजह से पूना पैक्ट बाद में साइन हुआ था। तो communal awards, divide and rule की पॉलिसी ब्रिटिशर्स ने रिलीज़ की थी। थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी इन्हीं के time पे हुई थी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 भी इन्हीं के time पर पास हुआ था। ठीक है, then came Lord Wavell, he is the second last viceroy of India. Okay, second last viceroy of India. इन्हीं के time पे आ, जो वेवल प्लान बोलते हैं, इंडिया की इंडिपेंडेंस की बातें थी वो शुरू हुई थी। शिमला कॉन्फ्रेंस भी इन्हीं के time पे हुई थी, जहाँ पे इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस और आ, मुस्लिम लीग के बीच में जो डिफरेंसेस हैं उन्हें मिटाने की कोशिश की थी, बट इट फेल्ड। ठीक है, फिर उसके बाद कैबिनेट मिशन प्लान, जिससे uh, बनाया जा सके कि how the powers are going to be transferred from British government to Indian government. तो उसके बाद इलेक्शंस के लिए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वो भी इन्हीं के time पे हेल्ड की गई थी और एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई थी under the leadership of Jawaharlal Nehru. ठीक है, first meeting of constituent assembly भी जो थी वो इन्हीं के time पे हुई थी, but later on it was declared कि जो इंडिया uh, की इंडिपेंडेंस होएगी it will be under Lord Mountbatten, और इन्हें हटा दिया गया था इनकी पोजीशन से। And then came last viceroy of India who was Lord Mountbatten. ठीक है, तो he was the last viceroy of India and first governor general of free India. Okay, uh, उसके बाद partition of India decided by June 3 plan. Uh, इन्होंने एक प्लान बनाया था कि by June third will try कि इंडिया की पावर्स जो हैं, जो गवर्नमेंट है उन्हें पास कर दिया जाए पावर सारी की सारी। इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 जो है वो इन्हीं के time पर पास हुआ। ठीक है, और ये 1948 में रिटायर हो गए और इन्हें किसने सक्सीड किया? सी राजागोपालाचारी ने। And he is the first and last Indian governor general of free India. Okay, तो इंडियन गवर्नर जनरल की अगर हम बात करें तो वो कौन है? Lord Mountbatten. So this was it, this was your last lecture of Indian modern history. ठीक है, so with this I complete your modern history part. These are again 4 questions. I hope इनके आंसर्स आपको मिले होंगे इसी वीडियो में, and I look forward to your answers in the comment sections. And don't forget to come to the Telegram channel, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप आइए, आप क्विज ज्वाइन कीजिए एंड देखिए कि इस लेक्चर में से आपको कितना याद रहा है और कितने अच्छे से आपको ये लेक्चर समझ आया है। Okay, so with that, with that note, I take your leave. Thank you, bye bye.